अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। आप सबका मेरे चैनल पर वापस से स्वागत है। कल जब पीपीआई नंबर्स आए तब हम लाइव स्ट्रीम पे ही थे, लाइव स्ट्रीम ही कर रहा था मैं। उस टाइम गोल्ड प्राइसेस चल रहे थे तकरीबन सत्रह सौ पैंसठ के आसपास चल रहे थे, सत्रह सौ साठ के आसपास चल रहे थे। Let's see क्या था। सात बजे नंबर आए थे, तकरीबन सत्रह सौ बहत्तर के आसपास चल रहा था। गोल्ड ने हाई बनाया उसके बाद सत्रह सौ छियासी के आसपास का। यह है साढ़े छः बजे की कैंडल, साढ़े छः से साढ़े सात की। तो साढ़े सेवनटीन एट्टी सिक्स का हाई बनाया, उसके बाद लोज बनाए तकरीबन सत्रह सौ छियासठ के। फिर उसके बाद ज़बरदस्त स्पाइक आया। ये वाला जो आधी रात को स्पाइक आया साढ़े ग्यारह से साढ़े बारह बजे के बीच, ये स्पाइक दो वजह से आया। एक तो मैंने आपको टेलीग्राम पे बता ही दिया था, फेडरल रिजर्व के एक चेयरमैन ने बोला है कि रिसेशन इस मतलब आ, आना ही चाहिए, बट यह है कि हाई इन्फ्लेशन से ज़्यादा बेटर है रिसेशन। उसके बाद एक सेकंड इंसिडेंट ये हुआ था कि रशिया ने जो है यूक्रेन की तरफ काफ़ी सारे मिसाइल्स छोड़े थे, तकरीबन सौ के आसपास, जिसमें से कुछ मिसाइल्स जो हैं वो पोलैंड के अंदर भी गिरे और दो लोगों की मौत हो गई है। ध्यान रहे, Poland is not a any European country. Poland जो है वो नेटो का मेंबर है और नेटो कंट्री में रशिया के मिसाइल गिरना इज़ वेरी कंसर्निंग। उसके बाद ज़बरदस्त स्पाइक आया, लेकिन स्पाइक कम हो गया because पोलैंड के जो प्रेसिडेंट है उन्होंने बोला that was an isolated incident, और इसीलिए आपको थोड़ा सा मार्केट अभी शांत लग रहा है। बट यह है कि हो सकता है इस बारे में आज काफ़ी चर्चा हो जाए मार्केट में। ध्यान रखिएगा, अगर कोई भी अपडेट आता है इसके रिगार्डिंग, अगर कुछ भी ज़्यादा वॉर का एस्केलेट वापस से हुआ तो गोल्ड ऊपर जा सकता है और बहुत तेज़ी से ऊपर जा सकता है। तो आपकी कोई भी पोजीशन हो मार्केट में, नीचे की या ऊपर की, बहुत ही स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ रखिएगा, because ये वाली जो चीज़ है ये आप प्रेडिक्ट नहीं कर सकते कि रशिया का कब मूड हुआ, उसने उठा के दो तीन ठोक दिए, और कभी पोलैंड का मूड हुआ तो उसने वापस से जवाब दे दिया। तो प्लीज़ ध्यान रखिएगा। उसके बाद सात को सात बजे आज रिटेल सेल्स और को रिटेल सेल्स के नंबर्स भी हैं। मैं ट्राई करूँगा कि लाइव स्ट्रीम कर लूँ, not promising but I will try. शाम को सात बजे है ये नंबर, और दोपहर को साढ़े बारह बजे ब्रिटेन की इन्फ्लेशन नंबर्स भी हैं, तो इसका भी ध्यान रहेगा। बाकी रेजिस्टेंस आपको सेम सिस्टम पे दिख रहा है, सत्रह सौ बयानवे का मैंने कल शाम को ही दे दिया था लाइव स्ट्रीम के टाइम, ये अभी भी वैलिड है, इसके अंदर कोई चेंज नहीं हुआ है। सत्रह सौ पैंसठ का सपोर्ट भी अभी भी वैलिड है, ट्रेंड भी अभी भी वैलिड है, तो इसका रखिएगा ध्यान। ट्रेंड में एक्चुअली एक चेंज है, ट्रेंड पॉजिटिव नहीं है, पॉजिटिव अभी फ़िलहाल ट्रेंड नहीं है because that spike was came due to news. Trend है फ़िलहाल इसका फ्लैट। अब आ जाते हैं silver पे। silver चल रही है इक्कीस सत्तावन के आसपास।
इक्कीस सत्तर का कल हमारा सपोर्ट था, इक्कीस सत्तर का सपोर्ट ब्रीच हो चुका है। इसका मतलब है मार्केट हमारे हिसाब से वीक जोन में जा चुकी है। आज का रेजिस्टेंस है बाईस डॉलर पाँच सेंट का, सपोर्ट है इक्कीस डॉलर तीस सेंट का। ट्रेंड है फिलहाल इसका वीक, तो रखिएगा ख्याल। इक्कीस डॉलर तीस सेंट के नीचे वापस से एक वेव ऑफ सेलर्स आनी चाहिए। बाकी अगर बाईस डॉलर ब्रीच करता है, बाईस डॉलर पाँच सेंट के आसपास ब्रीच होता है, तो फिर मार्केट में वापस से बाइंग लौट सकती है। फिलहाल silver वीक जोन में है, तो रखिएगा ख्याल। आते हैं crude oil पे। सत्तासी पचास का कल हमारा रेजिस्टेंस था, ब्रीच हो चुका है। सत्ताईस, सत्तासी पचास के ऊपर अट्ठासी सत्तर का हाई भी बना है। ये जो कैंडल है ये due to that Russia, Russia और पोलैंड का जो मिसाइल गिरा उसकी वजह से है। अभी भी we will assume के सिर्फ और सिर्फ जो रशिया का वो गिरा था मिसाइल उसकी वजह से ही है। सत्ताईस, सत्तासी पचास का रेजिस्टेंस अभी भी सेम रहेगा, सपोर्ट रहेगा चौरासी अस्सी का। ट्रेंड फिलहाल फ्लैट है, लेकिन सत्तासी पचास के ऊपर टिकता है जाके, then we will assume, we will conclude के मार्केट फाइनली पॉजिटिव जोन में आ चुकी है। फिलहाल गोल्ड और crude oil फ्लैट जोन में है, silver वीक जोन में है। ये है भाई साहब यूरो 370 के आसपास यूरो भाई साहब अभी चल रहे हैं। 350 का कल सपोर्ट था हमारा, 350 का सपोर्ट के बाद तकरीबन 280 तक के लोज बन चुके हैं। तो इसका मतलब, इसका मतलब यह है कि यूरो वीक जोन में जा चुका है। अभी का रेजिस्टेंस है 450 का, सपोर्ट है अभी का 300 का। फिलहाल ट्रेंड वीक जोन में है, तो ख्याल रखिएगा। अब आते हैं ब्रिटिश पाउंड पे, फिर देखेंगे क्रिप्टो की बात। यह है जी सत्रह अस्सी का कल सपोर्ट था, सत्रह तिरानवे का लो बना है। तो अभी का सपोर्ट है वापस से सत्रह सौ अस्सी, रेजिस्टेंस है आज का नौ सौ पचास का। ट्रेंड फिलहाल इसका फ्लैट है, पॉजिटिव तो नहीं है, ध्यान रखिएगा। मेजर सेलिंग शुरू हो सकती है जब सत्रह सौ अस्सी ब्रीच होगा तब। अब क्रिप्टो देख लेते हैं। सबसे पहले देखेंगे बिट का कॉइन। यह है बिट का कॉइन सत्रह हज़ार दो सौ कल मैंने आप सत्रह हज़ार का रेजिस्टेंस था हमारा। सत्रह हज़ार के ऊपर कोई भी कैंडल नहीं बना है, सिर्फ स्पाइक ही आपको दिख रहे हैं। अभी भी सत्रह हज़ार का रेजिस्टेंस is intact. Support में एक चेंज ज़रूर हो गया है, सोलह हज़ार चार सौ का सपोर्ट है। ध्यान रखिएगा बिटकॉइन का ट्रेंड तभी डिसाइड होगा जब या तो रेजिस्टेंस टूटेगा या सपोर्ट टूटेगा। एथरम पे आ जाते हैं। एथरम का फर्रा कहाँ है भाई? ये है। एथरम में सपोर्ट है आज का बारह सौ बीस डॉलर का। रेजिस्टेंस है आज का तेरह सौ दस डॉलर का। ट्रेंड है इसका पॉजिटिव, तो रखिएगा ख्याल। बाकी कल मैंने मार्केट कमेंट्री पे आपको बता ही दिया था, silver वीक जोन में चला गया है, साढ़े आठ बजे ही बता दिया था जब इक्कीस सत्तर उसने तोड़ा था। डॉलर इंडेक्स का भी अपडेट मैंने आपको दिया था अपने मार्केट कमेंट्री चैनल पे। मार्केट कमेंट्री और सिग्नल्स की जानकारी, पेड सिग्नल्स की जानकारी डिस्क्रिप्शन में दे दी है मैंने, लिंक है उसके अंदर, आप जाके सारी की सारी पेड सिग्नल्स की जानकारी देख सकते हैं। mcx में भी कल मैंने silver सिग्नल दिया था, सेल का सिग्नल था, कॉस्ट पे ही एग्जिट कर ली थी हमने, होल्ड तो नहीं किया था मार्केट। बाकी वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट करके जाइएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।